रामकृष्ण परम्हंस, स्वामी विवेकानंद, अरविंदो घोष, रास बिहारी बोस, खुदी राम बोस, डोक्टर शामा प्रशाद मुखर जी, गुरुदेव रविंदर नाथ टैगोर, प्रफुल चाकी, जगदीश चंदर बोस की धरती की ओर से हम पुझे स्वामी जी म महराज का अभिनंदन करते हैं, जहां से वंदे मातरम का अंकुर फूटा, उस धरती के ओर से पुझे स्वामी जी महराज के चंड़ों में प्रणाम करते हैं, जिस वंदे मातरम को गा गा कर, गुन गुना कर, जिस वंदे मातरम के नारे लगा लगा कर, खुदी राम बोस से लेकर 1947 तक 7,32,000 नोजवानों ने 7,32,000 शहीदों ने हस्ते हस्ते फांसी का फंदा चुमा हस्ते हस्ते अपने सीने पर गोलियां खाई उस धर्ती की ओर से जहां मंगल पांडे ने पहली गोली चलाई उस धर्ती की ओर से 1757 के बाद सन्यासियों ने सबसे पहले जहां पर विद्रो किया, सबसे पहले अंग्रेजों की सत्ता को चुनोती दी पुझय स्वामी जी महराज का अभिनिंदन करते हैं पतंजली योगपीट, दिव्वयोग मंदिर ट्रस्ट और कृपालू देव आश्रम इन तीनों की अगर बात की जाए और बंगाल की बात की जाए तो बंगाल और दिव्वयोग मंदिर ट्रस्ट में आज से सो साल पुराना नाता है हमारे दादा गुरू, गुरुदेव कृपालू देव जी महराज और रास बिहारी बोस दोनों आपस में अंतरंग मित्र थे और रास बिहारी बोस का स्थान कितना बड़ा है उनको करांतिकारियों का पिता मैं कहा जाता है उनको श्रेज आता है कि उन्होंने क्रांति कारियों की फोज तयार की 1857 के बाद जब एक बार 50 साल तक ऐसा लगा कि कोई बड़ी शशस्त्र क्रांति नहीं हो रही है बड़ा कोई संगर्श नहीं हो रहा है तो रास विहारी बोस ने 1910 में उस समय ये योजना बनाई थी कि अब 1857 की जैसी दोबारा क्रांति करनी है और अब की बार जो क्रांति हो उस वो क्रांति 1857 की तरह है अपूर्ण ना रहे अधूरी ना रहे संपूर्ण करांती करनी है ऐसे रास बिहारी बोस थे रास बिहारी बोस 1908 से लेकर 1915 तक भारत के अलग-अलग हिस्सों में रहे और उस दोरान वो देहरादून के वन विभाग में भी रहे वहाँ पर नोकरी करते हुए वो पुझे हमारे दादा गुरू करपालु देव महराज के लगातार संपर्क में थे जब दिल्ली में वायसराय के उपर बम फेका गया और उसके बाद जब पुलिस करांती कारियों के पीछे पड़ी थी अंगरेज उनको ढूंड रहे थे जिस समय करांती कारियों से पुलिस से डरकर करांती कारियों को कोई शरण देने के लिए तयार नहीं था कोई उनके साथ बातचीत करने के लिए संबंद रखने के लिए तयार नहीं था उस समय आपका पतंजली योग पीठ आपका दिव्वयोग मंदिर ट्रस्ट आपका कृपालू देव आश्रम एक ऐसा आश्रम था जिसने कृणतिकारियों के कंदे से कंदा मिला कर कारे किया और उनका पूर्ण सहयोग किया और मुझे लगता है पुझे दादा गुरू कृपालू देव महराज जी के विचारों के सम्वाहक के रूप में पुझे स्वामी जी महराज यहाँ पर है और रास बिहारी बोस स्वामी विवेकानन्द के विचारों के सम्वाहक के रूप में आप यहाँ पर है तो ये दोनों मिलन उस 100 साल पुरानी विचारधरा का मिलन है, कि वो करांटी जो 100 साल पहले अधूरी रह गई थी, उसको अब पूरा करना है अपने पश्चिमी बंगाल की बात की जाए, और पश्चिमी बंगाल के शेर की बात ना की जाए तो बातचीत अधूरी रहती है व्यक्ति के मारे में मानती थी, जो एक बार कदम उठा ले तो जो पीछे नहीं हटाता, ऐसे व्यक्ति के बारे में मानती थी, जो एक बार सोच ले, तो फिर उसको करके ही ठानता है, ऐसे महान सेना पती, नेता जी सुभाष्चंदर बोज की धर्ती है, आजादी की लड़ाई उस समय इंगलेंड के ब्रिटेन के प्रधान मंत्री थे Mr. Aitley 1945 से 1951 तक वो ब्रिटेन के प्रधान मंत्री रहे उसके बाद 1956 में वो एक बार भारत घूमने के लिए आए और जब वो भारत घूमने के लिए आए तो पश्चिमी बंगाल में आए पश्चिमी बंगाल में उस समय पश्चिमी बंगाल हाई कोड के Chief Justice पीबी चक्रवर्ती, कारेवा हक राज़ेपाल होते थे उनके राज़ेपाल के आवास में वो ठहरे राज़ेपाल महदे ने चक्रवर्दी महदे ने उनसे बहुत सी लंबी बातचीत की, अलग-अलग विश्यों के उपर बातचीत की, जो अलग-अलग पुस्तकों में लिखी गई है, छोटी सी जो उन्होंने बात की, वो नेता जी के बड़े व्यक्तित्तों को उजागर करने के लिए काफी है चकरवर्ती जी ने एटली से पूछा, कि 1947 में आपने भारत को आजाद क्यों किया 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चला उसको आपने कुचल दिया था उसको दबा दिया था, महत्मा गांदी का वह आंदोलन मुर्जा चुका था 1945 में विश्युद में विजय आपने प्राप्त कर ली थी विश्युद में बिटेन ने, अमेरिका ने और आपके मित्र देसों ने पूरी विजय प्राप्त की थी, और अब तो आपके पास प्रमाणू बम जैसे हथियार है आपने जो भारत में निर्मान किया है संसद का निर्मान किया है राश्टरपती भावन का निर्मान किया है जितनी भी इमारते आपने बनाई है आज अंग्रेजों को गए हुए 65 साल हो चुके हैं आप देखते हैं कि उनकी सारी इमारते बहुत मजबूत बनी हुई हैं उनके डाक मंगले, उनके रेस्ट हाउस उनके गैस्ट हाउस, उनके कलब सब बहुत मजबूत बने हुए हैं उनकी रेल की पट्रियां वो भी इतनी मजबूत है कि 65 सालों बाद चल रही है और आगे सो साल तक चलती रहेंगी इसका मतलब यह है कि अंग्रेज 1947 में या अंग्रेज 1947 से पहले बहुत जल्दी भारत से जाने के लिए नहीं आये थे उनकी योजना ये थी कि वो भारत को 100, 200, 500, 100, 1000, 2000 सालों तक लूटते रहेंगे और लगातार अपना नोकर अपना गुलाम बना कर रखेंगे तो जब चक्रवर्ती जी ने ये पूछा तो एटली ने जो उत्तर दिया वो सब के याद रखने योग्य है एटली ने कहा कि भारत को आजाद करने के वैसे तो कई कारण थे लेकिन उसमें जो सबसे बड़ा कारण था वो नेता जी सुभाष चंदर बोस था जब चक्रवर्ती जी ने पूछा कि नेता जी सुभाष चंदर बोस को तो आपने 1933 में देश निकाला दे दिया था उसके बाद वो तो 1941 में देश छोड़ कर चले गए थे तो फिर नेता जी इसका कारण कैसे हुए तो मिस्टर एटली बताते हैं वो कहते हैं कि नेता जी ने जो सबसे बड़ा काम किया वो ये किया हम भारत के उपर राज करते थे भारतिय सैनिकों की बदोलत भारतिय सैनिक ब्रिटिश राज मुकुट में शद्धा रखते थे और हमारे आदेशा नुसार चलते थे हमारे ब्रिटेन के सैनिक कभी भी भारत में पचासी अजार से अधिक नहीं रहे जो दस बारा लाग की सेना थी वो सारी भारतिय सेना थी नेता जी ने जब आजाद हिंद फोज बनाई तो उन भारतिय सैनिकों की शद्धा ब्रिटेन के राज मुकुट में नहीं रही ब्रिटेन की राज सत्ता में नहीं रही ये एक बड़ा कारण है एटली ने आगे बताया कि जैसे ही आजाद हिंद फोज ने भारत के रास्ते से बर्मा के रास्ते से नागालेंड मनीपूर के रास्ते से भारत पर आकरमन किया और नेता जी ने जब चलो दिल्ली का नारा दिया तो उस समय भारत के अंदर जितने सैनिक थे भारत की नोसेना ने विद्ध्रो कर दिया कराची, रंगून, मदरास, तमिलनाडू, सब जगें, नोसेना ने अपने हथियाल डाल दिये और बंदूकों का मूँ अंग्रेजों की साइड कर दिया हर जगें, नोसेना के सारे जहाजों के उपर, नेता जी का चित्र लगा दिया और जय हिंद के नारे लिख दिये, और अंग्रेजों भारत छोडों के नारे लिख दिये तो एटली ने बताया कि भारत में, बिटेश, बिटेन के राज की सबसे बड़ी जो रीड की हड़ी थी वो भारतिय सैनिक थे नेता जी ने हमारी रीड की हड़ी को तोड़ दिया और आजाद हिंद फोज के संघर्ष के बाद पूरा देश ऐसे जलने लगा जैसे ज्वाला मुखी जल रहा है और हमें ऐसा लगा कि हम ज्वाला मुखी के मुखाने पर बैठे हैं अगर हमने जल्दी से भारत को नहीं छोड़ा भारत को आजादी नहीं दी तो ये सब हमें जला कर राक कर देंगे एक छोटा सा प्रसंग मैं और बताता हूँ नेता जी कितने बड़े नेता थे आप सब को पता है नेता जी ने 1942 में हिटलर से जाकर मुलाकात की जर्मनी में वो गए 16 जनवरी 1941 को वो भारत को छोड़कर अफगानिस्तान के रास्ते रूस के रास्ते जर्मनी पहुँचे और जर्मनी में उन्होंने हिटलर से मुलाकात की जब उनकी हिटलर से मुलाकात हुई तो वो कितने बड़े स्वाब इमानी थे इस बात का प्रमान देखिए हिटलर जिससे सारी दुनिया कापती थी उसने अपनी एक आत्म कथा लिखी थी माइन काफ के नाम से उसमें भारत के बारे में और भारत के लोगों के बारे में कुछ गलत धारनाएं गलत टिपनी लिखी हुई थी नेता जी ने बड़ी निर्भिकता के साथ हिटलर के सामने वो मामला उठाया और उससे कहा कि भारत के बारे में जो आप सोचते हो वो भारत नहीं है आप अगले संसक्रण में इसकी सारी त्रूटियों को ठीक करें ऐसा कहने कि हिटलर के सामने एक दूसरे देश के सामने एक गुलाम देश का नागरिक अगर ऐसा कहता है तो ये बहुत बड़ी बात है और हिटलर ने नेता जी को क्या कहा जर्मनी का एक शब्द है फ्यूरर का आर्थ होता है नेताओं का नेता जर्मनी में हिटलर को फ्यूरर कहा जाता है हिटलर ने खुद नेताजी को भारत का फ्यूरर कहा फ्यूरर ओफ इंडिया कहा माना भारत के नेताओं का नेता 1938 में नेताजी कांग्रेस के अध्यक्ष बने और 1938 में जब नेता जी कांग्रेस के अध्यक्ष बने उसी समय दूसरा विश्वयुद शुरू होना प्रारंब हो गया था 1949 से शुरू हुआ तो नेता जी का एक आग्रे था सारे नेताओं से महत्मा गांधी जी से जवारलाल नेहरू जी से सरदार पटेल से और दूसरे कांग्रेस के नेताओं से वो ये चाहते थे कि 1949 आगे जो विश्वयुद होने वाला है उसमें हम अंग्रेजों के उपर पूरी ताकत के साथ प्रहार करें गांधी जी ये कहते थे कि दुश्मन जब कमजोर हो उस समय उनके उपर प्रहार करना ठीक नहीं है नेताओं जी ये सोचते थे कि कैसे भी हो हमें अपनी आजादी लेनी है और आजादी कभी भी अहिंसात्मक तरीके से नहीं मिल सकती आजादी के लिए तो कीमत चुकानी पड़ेगी आजादी के लिए तो बलिदान देना पड़ेगा तो 1938 में नेताजी कांग्रेस के अध्यक्ष थे 1949 में महात्मा गांधी ने नेताजी को कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बनाया कांग्रेस में पहली बार चुना हुए गांधी जी ने अपने उम्मिद्वार के रूप में पट्टा भी सीता रमया को खड़ा किया और ये कहा कि पट्टा भी सीता रमया के रूप में कांग्रेस के अध्यक्षपद के लिए मैं खड़ा हूँ दूसरी और नेता जी खड़े हुए और कांग्रेस के इतिहास में देश के इतिहास में ये बहुत बड़ी घटना हुई नेता जी 201 वोटों से पट्टा भी सीता रमया को हरा कर विजई बने और उसके बाद गांधी जी ने कहा कि पट्टा भी सीता रमया की हार मेरी विक्तिगत हार है अप्रेल 1949 में गांधी जी और दूसरे नेता जेल में गए है लेकिन नेता जी 11 बार जेल में गए है और जब 11 बार उनको कैद किया गया तो 16 जनवरी 1941 को वो अफगानिस्तान रूस के रास्ते जर्मनी पहुँच गए आगे जर्मनी पहुँच कर जब उन्होंने देखा कि जर्मनी से कुछ नहीं हो सकता तो जापान में रास बिहारी बोस जी पहले से बैटे थे उन्होंने पहले से आजाद हिंद फोज बना रखी थी और 21 अक्तूबर को 1943 को नेता जी ने रास बिहारी बोस जी ने आजाद हिंद सरकार की स्थापना की अपने आप में ये बहुत बड़ी कूट नितिक चाल थी अंगरेजों को अंतराष्टिय स्थर पर नीचा दिखाने का सबसे बड़ा काम नेता जी ने ये किया कि भारत की सरकार भारत के बाहर गठित कर दी और सारे अंगरेजों को आक्रमनकारी घोशित कर दिया और सिर्फ सरकार घोशित नहीं की नो देशों से उसको माननता भी दिलवा दी ये नेता जी की सबसे बड़ी बुद्धी मानी थी महात्मा गांधी को यदपी दूसरे लोगों ने नेता जी का बहुत स्तिरिशकार किया लेकिन नेता जी की महांता देखिये उन्होंने सदेव सब का संबान किया महात्मा गांदी को राष्ट पिता का सबसे पहले संबोधन 6 जुलाई 1944 को टोकियो जापान के रेडियो संदेश में नेता जी ने दिया था रंगून के जुबली हाल में नेता जी ने नारा दिया था तुम मुझे खून दो मैं तुमें आजादी दूगा और नेता जी ने उस समय दान का अववान किया था जब नेता जी ने दावन का अववान किया क्योंकि एक सेना को चलाने के लिए बहुत बड़े धन और संपत्ती की आउशकता होती है तो नेता जी के दान का अववान को सुनकर सभा में से जैसा ये ओडिटोरियम है उससे थोड़ा बड़ा ओडिटोरियम वहां पर था तो एक वेक्ति खड़ा हुआ और उसने अपनी एक करोड रुपे की पूरी समपत्ती नेता जी को दान कर दी और वो समपत्ती दान करने वाला वेक्ति कोई हिंदू नहीं था वो एक मुस्लिम वेक्ति था रंगून का एक मुसल्मान था जिसने एक करोड रुपे की समपत्ती नेता जी को दान की जब नेता जी ने उससे पूछा कि तुमने एक करोड रुपे की संपत्ती के रूप में अपना भूमी भवन घर परिवार सब कुछ दान कर दिया तो अब तुम क्या करोगे तो उसने कहा कि मैं खुद आजाद हिंद फोज में भरती होंगा मेरी पतनी और बेटी रानी लक्ष्विवाई रेजिमेंट में भरती होगी और मेरा छोटा बेटा नेता जी की बाल सेना में काम करेगा नेता जी जब सभा करते थे तो दान कैसे आता था इसको आप देख सकते हैं कि नेता जी जब सभा करते थे तो उसके लिए जब वो आववान करते थे नेता जी की सभा करते थे जब आयो जब उनको माला पहनाते थे सामन्य गेंदे के फूलों की माला जो उस समय सायद एक पैसे की दो पैसे की आती थी तो नेता जी उसको निलाम करते थे कि मेरी ये माला भारत माता के लिए निलाम की जाती है तो नेता जी की एक-एक माला 35-35 लाख रुपे में निलाम होती थी लोग देश की सेवा के लिए दान देते थे पूरी दुनिया में राजनेतिक तोर पर और एक सेनानायक के रूप में जितनी बड़ी सोच नेता जी की थी उतनी बड़ी सोच और किसी की नहीं थी 1943-44 में जब पूरी दुनिया में महिलाओं को बहुत बुरी स्थिती में रखा जाता था महिलाओं को बहुत बहुत हिकारत की दृष्टी से देखा जाता था उस समय नेता जी ने रानी लक्ष्मिबाई रेजिमेंट बना कर महिलाओं को सम्मान दिया और माताओं बहनों ने भी अपने घर परिवार को छोड़ कर नेता जी की आजाद हिंद फोज में भरती होकर देश की लड़ाई लड़ी महत्मा गांधी से एक बार अंग्रेजों का एक ब्रिटिश पत्रकार है उस समय होता था लुई फिशर जिसका नाम आपने भी सुना होगा उस से पूछा कि नेता जी के बारे में आप क्या सोस्ते हैं नेता जी के गायब होने के बाद पूछा तो महात्मा गांधी ने उस समय नेता जी के बारे में कहा कि नेता जी तो भारत के देश भक्तों के देश भक्त हैं 1947 में जब भारत का विभाजन हुआ तो विभाजन के बाद महत्मा गांधी को ये कहना पड़ा कि आज अगर नेता जी सुवाश्चंदर बोस होते तो भारत का विभाजन नहीं होता नेता जी की सेना में जितने सेनिक हिंदू थे उससे अधिक मुसल्मान थे और जितने हिंदू उन से प्यार करते थे उतने ही मुसल्मान प्यार करते थे नेता जी जब जर्मनी से जापान गए तो 90 दिन की तीन महिने की उनकी पंडुब्बी की आत्रा थी उस समय उन्होंने अपने सबसे भरोसे मन साथी के रूप में आबिद हसन को रखा था जो उनके नीजी सचीव के रूप में काम करता था नेता जी ने जब अपनी अंतिम उडान भरी 18 अगस्त 1945 को तो उनके साथ जो उनके साथ ही थे वो हबीबुर रह्मान थे वो खुद एक मुसल्मान थे नेता जी की आजाद हिंद फोज में हिंदू और मुसल्मान एक साथ बैटकर खाना खाते थे तो हिंदू और मुसल्मान नेता जी से बराबर प्यार करते थे अगर नेता जी जिन्दा होते तो भारत का विभाजन नहीं होते ये महत्मा गांधी ने भी 1947 के बाद महसूस किया 1945 में जब आजाद हिंद फोज के 30-40 अजार सैनिकों को अंग्रेजों ने पकड़ लिया था तो लाल किले में उनके उपर मुकदमा चलाया गया और जब उनके उपर लाल किले में मुकदमा चल रहा था तो उस समय आजाद हिंद फोज के 3 मुक्ष सेना पती थे शाहनवाज हुसेन, मेजर पीके सैगल और गुरबक सिंग धिलो तो उस समय जब अंग्रेजों ने आजाद हिंद फोज के सैनिकों के उपर मुकदमा चलाया लेकिन नेता जी की आजाद हिंद फोज के साथ जब नेवी ने विद्रो कर दिया और पूरा देश खड़ा हो गया तो 1945-46 में उन्होंने दोबारा वकालत का चोगा पहन लिया और उन्होंने कहा कि आजाद हिंद फोज को मैं बचाऊंगा तो आजाद हिंद फोज के सैनिकों की तीन कैटेगरियां बनाई गई वो लोग जो मतर भूमी की रक्षा के लिए लड़े तीन कैटेगरिया बना कर कुछ को जेल में रखा गया कुछ को छोड़ दिया 1947 के बाद उन में से आदे सैनिक पाकिस्तान चले गए और आदे सैनिक भारत के अंदर रहे पाकिस्तान में जो सैनिक गए उनको पाकिस्तान की सेना में तुरंत नोकरी पर रख लिया गया दुर्भागे की बात ये है आप जानेंगे तो आपको आश्चरे होगा भारत के अंदर जो आजाद हिंद फोज के सैनिक रहे उनको भारत ने यह कहकर मना कर दिया कि इनको हम सेना में नहीं रख सकते ये तो विद्रो ही सैनिक है आज भी इंडिया गेट पर उन सैनिकों के नाम लिखे हुए है जो अंग्रेजों की सेना में रहते हुए किया मनिपूर कोहिमा के बीहडों में भारी बरसात में बिना खाने के बिना पानी के बिना दवाओं के और बिना हत्यारों के युद्ध किया उनकी कोई भी समर्थी पूरे देश में नहीं है अब एक अंतिम बात नेता जी उनिस सो तेटालीस में जब उन्हों लेकिन नेता जी की चिंता एक दूसरी थी वो ये सोसते थे कि देश तो आजाद हो जाएगा लेकिन देश की आजादी के बाद अगर अंगरेजों की यही विवस्थाएं चलती रही तो देश के 33 करोड लोगों को न्याय नहीं मिलेगा तो उस समय भारत की शिक्षा विवस्था को, चिकित्सा विवस्था को, अर्थ विवस्था को, क्रशी विवस्था को, सारी विवस्थाओं को ठीक करने के लिए 1943 से ही उन्होंने अलग-अलग विद्वानों के दल बनाने शुरू कर दिये थे और उनको आस्ट्रिया में, बुल्गेरिया में, चेकोसलाविया में, फ्रांस में, जर्मनी में, रूस में, हंगरी में, आयरलेंड में, पोलेंड में, रुमानिया में, स्विटजरलेंड में, तुर्की में, युगोसलाईया में, अलग-अलग देशों की विवस्ताओं का पूरा करने के लिए उस तंत्र को बदलने की आउशक्ता है जिसका आवान पुझ्य स्वामी जी महाराज कर रहे हैं। को आदर्श मानते हुए और पुझ्य स्वामी जी महाराज के अंदर नेता जी के अधूरे सपने को पूरा करने वाले व्यक्ति के रूप में देखते हुए आपको और हमें संकल्प लेना है कि अब 9 अगस्त तक हमें विराम नहीं लेना, विश्राम नहीं लेना, लगातार अन वरत संगर्ष करते हुए स्वेम दिल्ली जाएंगे और अपने साथ कम से कम सो वेक्तियों को लेकर दिल्ली पहुँचेंगे परंपुझ्य स्वामी जी महाराज के चरणों में कोटी-कोटी नमन भाई राकेश जीने, साइद आप पश्य बंगाल में रहते हैं और नेता जी सुभास्चंद्र बोस की इस बलिदान की शोर्य की स्वाभिमान की मिट्टी को अपनी मिट्टी मानते हैं साइद आपको जितनी जानकरी नेता जी के बारे में नहीं थी उससे ज्यादा जानकरी भाई राकेश जी ने आपको दिये और करीब सो साल पुराना जो क्रिपालु बाग आश्रम का दिव्य योग मंदिर का और पश्चिम बंगाल का जो एतिहासिक संबंध है उस इतिहास को उस अतीत को उस उन सणिम यादों को साथ में जोडते हुए और किस तरह से वरतमान में हमें संघर्ष करते हुए एक सणिम भविश्य के और आगे बढ़ना है उसके लिए भाई राकेश जी ने सब को भात ही प्रामानिक्ता के साथ तथियों के साथ और उन अईतिहासिक सत्यों के साथ जोड़ा उसके लिए भाई राकेश जी के और से पुनाहा बहुत बहुत अभिनंदन है अनमें जितनी संगठन क्षमता है उतने ही वक्तिरित्व की भी उनमें अपूर्व क्षमता है और किसी भी संगठन को शंचालित करने के लिए जहां मारे भीतर संगठन को कैसे खड़ा करना है ये गुण होना चाहिए वहीं पर लोगों को अपने साथ जोडने के लिए आपके भीतर भी वक्तृत्व की ख्षमता होनी चाहिए क्योंकि यदि आपके भीतर वक्तृत्व की ख्षमता है तो आप सो दो सो हजारों लाखों को नहीं आप करूडों लोगों के साथ को अपने अंदोलन के साथ अपने मिशन के साथ जोड सकते हैं और ऐसे ही ख्षमता जैसे भाई राकेश जी ने अपने भीतर विकसित की है हम चाहते हैं कि भारत सभीमान के युवा भारत के इस अंदोलन के प्रते कारे करता के अंदर ऐसे ही उसके भीतर वक्तरित्व की बिक्षमता हो उसका चरित्र भी उन्नत हो और एक उन्नत नेत्रित्व के साथ वो देश को आगे बढ़ा सकें अपिक्षा हैं सब कारे करता भाई भेनों से हम करते हैं